नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn invest and earn में। आज के वीडियो में हम देखेंगे NIFTY और BANK NIFTY का Index एनालिसिस और इसके साथ साथ देखेंगे कुछ स्टॉक्स जहां पर हम एक अच्छा खासा मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं NIFTY से। तो सबसे पहले NIFTY को अगर डेली चार्ट्स पे देखेंगे तो एक दोजी कैंडल बनी हुई है यहाँ पर ऊपर की तरफ, और ये दोजी कैंडल दर, दर्शाती है कि NIFTY थोड़ा सा यहाँ पर पॉज लेने की कोशिश कर सकता है। ऊपर जाने की कोशिश में सेलिंग आ गई है, नीचे आने पर बाइंग आ गई है। NIFTY हर बार बाइंग ऑन डिप्स हुआ है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि NIFTY वीक है, लेकिन यहाँ पर एक पॉज हो सकता है। अच्छा खासा रन हुआ है, मार्केट अच्छा खासा भागा है, यहाँ पर एक पॉज लिया है, यहाँ पर support लेके वापस ऊपर गया है। मुझे लगता है एक बार ये इस तरह का जोन यहाँ पर बन सकता है। जैसे यहाँ पर जोन बना था एग्जैक्टली उस तरह का यहाँ पर एक जोन बन सकता है, और वो NIFTY के सेहत के लिए अच्छा भी होगा। अगर NIFTY यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेट करेगा, थोड़ा टाइम स्पेंड करेगा, तो डेफिनेटली आने वाले रन के लिए अच्छा होगा। वन वे वन वे अगर भागता रहता है मार्केट तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, और बहुत बार फोमो वाली फीलिंग आती है बहुत से लोगों को, तो उस चक्कर में क्या आता है, अंधाधुंध किसी भी लेवल पे बाइंग चालू हो जाती है। तो कंसोलिडेशन करना बहुत अच्छी बात है। आवरली चार्ट्स पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको क्लियरली नजर आएगा कि ये रुकने की कोशिश क्यों कर रहा है। मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ। जाते हैं डेली से आवरली चार्ट के ऊपर। NIFTY अभी भी स्ट्रांग है, तो आप उसमें डरिए मत, ये मत सोचिए कि NIFTY अभी वीक हो रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट देखिए, यहाँ से NIFTY निकला है और NIFTY ने यहाँ पर एक गैप क्रिएट किया था, गैप अप करके ओपन हुआ NIFTY, और यही जो इसका हाई था यहाँ पर NIFTY आके क्लोज हुआ है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो यहाँ का क्लोजिंग था अठारह सत्रह हज़ार आठ सौ चालीस के आसपास का जो ये क्लोजिंग था ये वाले दिन का तेईस तारीख का, वही अभी जाके support ऐड कर रहा है, क्योंकि चौबीस तारीख को यहीं पर NIFTY क्लोज हुआ है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि NIFTY कहाँ तक आएगा अगर नीचे टूटता है। तो सबसे पहला लेवल जो रहने वाला है वो रहेगा आठ सौ का। आठ सौ का लेवल इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आठ सौ का लेवल साइकोलॉजिकली एक होल नंबर है, एक राउंड फिगर है। उसके अलावा ये एक स्विंग है, तो यहाँ से NIFTY नीचे आया फिर ऊपर गया। अब यहाँ पर एक बार टेस्ट ज़रूर करेगा ये, अगर ये ब्रेक करता है तो फिर NIFTY एक बार ये वाले जोन में आ जाएगा, ये वाला जोन जो है यहाँ पर आएगा, और ये वाला जोन जो रहेगा वो रहेगा सत्रह हज़ार छः सौ पचास से लेके सत्रह हज़ार सात सौ। ये एक जोन रहेगा, इसमें हो सकता है एक बार NIFTY आके ठहरने की कोशिश करे। टेक्निकल चार्ट्स के हिसाब से हमें यही लग रहा है, लेकिन हम लोग टेक्निकल के साथ साथ देखते हैं ऑप्शन डेटा भी, जो बहुत हेल्प करता है हमें समझने के लिए कि कहाँ तक जा सकता है। तो ऑप्शन डेटा जाकर अगर देखते हैं NIFTY, तो ये भी मंथली एक्सपायरी आ रही है और मंथली एक्सपायरी के हिसाब से अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो कॉल राइटिंग हुई है वो है अठारह हज़ार के लेवल पर। तो अठारह हज़ार पे कितने कॉल राइटर्स बैठे हैं? 5.3 मिलियन, तिरपन लाख कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे बैठे हुए हैं और सत्रह हज़ार नौ सौ पे करीबन 3.4। तो अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूँ तो मोटा मोटा आपके 90 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स इन दोनों स्ट्राइक प्राइस पर है, प्लस अगर इसको जोड़ दो तो करीब करीब एक करोड़ प्लस। तो एक करोड़ प्लस कॉन्ट्रैक्ट जो है वो ऊपर के साइड में कॉल राइटर्स बैठे हैं, तो ऊपर जाना थोड़ा सा मुश्किल है। अभी नीचे कहाँ तक आ सकते हैं? 850 पे हम लोग ऑलरेडी हैं। जैसे मैंने आपसे कहा कि 800 तक एक बार डिप कर सकता है, हो सकता है 800 के आसपास आए, वहाँ कंसोलिडेट करे। तो 800 पर मेन रीज़न ये है कि टेक्निकल चार्ट्स के हिसाब से हमें एक स्विंग दिख रहा है, प्रीवियस पिन बार दिख रहा था हमें, और यहाँ पर ऑप्शन डेटा के हिसाब से यहाँ पर हमें 3.6 मिलियन कॉन्ट्रैक्ट्स, पुट के कॉन्ट्रैक्ट्स दिख रहे हैं जो राइट करके बैठे हैं। तो सबसे पहला support ये रहेगा, अगर ये टूटता है तो 17,700, इसके नीचे मुझे नहीं लगता है 20-30 पॉइंट प्लस माइनस हो सकता है, लेकिन इसके नीचे फिलहाल NIFTY आते नहीं दिख रहा है। तो वर्स्ट केस सिनेरियो क्या रहेगा आपका? 17,650, 17,680 वर्स्ट केस सिनेरियो, लेकिन मुझे लगता है कि ये 700 के ऊपर से ही बाउंस बैक कर जाएगा। तो जो लोग भी NIFTY ट्रेड कर रहे हैं आप अकॉर्डिंगली अपना ट्रेड कर सकते हैं। ऊपर की तरफ बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस है, बहुत बहुत ही ज़्यादा कॉल राइटिंग हुई है, एक करोड़ कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, तो मुश्किल है ऊपर की जर्नी। अब देखते हैं BANK NIFTY. तो BANK NIFTY को अगर आप देखोगे तो सबसे पहले चार्ट करते हैं डेली चार्ट से BANK NIFTY में। तो BANK NIFTY ऊपर की तरफ, देखिए BANK NIFTY की जर्नी बड़ी अजीब रही है। यहाँ पर BANK NIFTY निकला है, एक पॉज लिया है, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर। अब ये एक एम पैटर्न फॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पर जो कैंडल बनी है ये एग्जैक्टली यही हाई के आसपास है और 38,000 एक ऐसा लेवल है जहाँ पर BANK NIFTY अटकते हुए नजर आ रहा है। अब ये सीन सेम वैसा वाला है जैसे NIFTY में 18,000 का है। सबसे ज़्यादा यहाँ पर अगर डेटा के हिसाब से देखो तो सबसे ज़्यादा कॉल राइटर्स यहाँ बैठे हुए हैं। टेक्निकली ये एक राउंड नंबर है, एक होल नंबर है, यहाँ पर थोड़ा साइकोलॉजिकल प्रेशर होता है। सो 38,000 बहुत इंपॉर्टेंट लेवल बन रहा है BANK NIFTY के ऊपर के लिए। लेकिन अगर हम लोग देखते हैं कि BANK NIFTY अगर 38,000 के लेवल को क्रॉस करता है तो यहाँ पर आपको एक बहुत ज़्यादा तगड़ी शॉर्ट कवरिंग आते दिख सकती है। हमने ये चीज़ लास्ट वीक भी कही थी कि शॉर्ट कवरिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आ सकती है 37,500 के ऊपर। मैं वही चीज़ वापस रिपीट करूंगा, अगर 38,000 क्रॉस करता है BANK NIFTY तो यहाँ पर शॉर्ट कवरिंग आएगी, वरना BANK NIFTY एक साइडवेज जा सकता है। कुछ लोग कहेंगे आप इफ्स एंड बट्स में बात कर रहे हो, लेकिन अच्छी खासी रन हो चुकी है। जब भागने वाला था BANK NIFTY या NIFTY हमने क्लियर कट कॉल्स दिए थे। अब समय वो है कि आप मार्केट के मूवमेंट को देखिए। कोई भी आपको ये नहीं बता सकता है कि 100 परसेंट मार्केट इसी डायरेक्शन में जाएगा। इतना तुर्रम खान कोई भी नहीं है। अगर कोई कह रहा है कि मुझे मालूम है, मैं छाती ठोक के कहता हूँ मार्केट यहीं जाने वाला है, या तो वो ब्लफ कर रहा है या तो वो तुक्का कर रहा है, दोनों में से कोई एक ही होगा। तो यहाँ पर अगर हम लोग डेली चार्ट्स में आते हैं तो daily charts sorry hourly charts में आते हैं तो आवरली चार्ट्स के ऊपर एक अच्छा सपोर्ट दिख रहा है हमें। तो सबसे पहला लेवल जहाँ पर मुझे लगता है BANK NIFTY रुकते हुए नजर आएगा वो रहेगा 37,600 से लेके 37,500। अब इसके पीछे भी वापस ऑप्शन डेटा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली चीज़ तो ये हमारे लिए एक ब्रेक इवन था पहले, सॉरी रेजिस्टेंस था पहले। जैसे ही इसको क्रॉस किया यहाँ पर एक अच्छा खासा रन आया है और यहीं पर हमने बाय कॉल को बाय करने के लिए कहा था। थ्री टाइम्स फोर टाइम्स तक कॉल का प्रॉफिट हुआ है। जो लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़े हैं उन्हें ये बात मालूम है, और जो लोग नहीं जुड़े हैं आप लोग बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिस कर रहे हो। बहुत कम ट्रेड करते हैं हम लोग, लेकिन अच्छे ट्रेड करते हैं। फर्जी ट्रेड करना नहीं है, गैम्बलिंग करना नहीं है। तो नहीं जुड़े हो अगर टेलीग्राम चैनल से तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है, वहाँ पे क्लिक करके आप जुड़ सकते हो। अब सबसे इंपॉर्टेंट जहाँ पर ये ब्रेक ब्रेकआउट आया है वही हमारे लिए सबसे सपोर्ट अच्छा खासा रहेगा। तो वो जो लेवल रहेगा वो सैंतीस छः सौ से लेके छः सैंतीस पाँच सौ के आसपास। अगर मैं जाके देखूं ऑप्शन डेटा में तो ऑप्शन डेटा में भी मुझे ऑलमोस्ट वही डेटा दिख रहा है। अभी बीच में कहीं भी ज़्यादा पुट राइटर्स नहीं है। तो सबसे ज़्यादा पुट राइटर्स कहाँ बैठे हैं, सैंतीस पाँच सौ पर। तो हो सकता है, हो सकता है कि BANK NIFTY ये जो आखिरी वीक है एक्सपायरी का, इसमें सैंतीस पाँच सौ से लेके अड़तीस हज़ार के बीच में थोड़ा सा टाइम स्पेंड करे। वर्स्ट के सिनेरियो क्या रह सकता है, अगर सैंतीस पाँच सौ टूटता है, अगर यहाँ पर सैंतीस पाँच सौ टूटेगा तो बहुत तेज़ फॉल एक्सपेक्ट मत कीजिए। ये वापस मल्टीपल सपोर्ट नीचे की तरफ है, सैंतीस तीन सौ, सैंतीस दो सौ, तो यहाँ पर सपोर्ट रहेगा। तो बहुत ज़्यादा फॉल तेज़ एक्सपेक्टेड नहीं हो सकती क्योंकि सैंतीस हज़ार पर भी बहुत अच्छे खासे पुट राइटर्स बैठे हुए हैं। तो NIFTY और BANK NIFTY हमें इस तरह से लग रहा है। अब देखते हैं कुछ स्टॉक्स जहां पर हमें लगता है एक अच्छा खासा मोमेंटम यहां पर बन सकता है। उससे पहले देखते हैं विक्स। तो विक्स ऑलमोस्ट फ्लैट है, दो परसेंट के आसपास की तेज़ी आई है इसमें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, कोई बात नहीं है। ऑप्शन राइटर संभल के रहिए, वोलेटिलिटी अगर बढ़ती है तो जितने भी आप ऑप्शन की स्ट्रेटेजीज बना रहे हैं वो ले वेगा लॉन्ग लॉन्ग वाली बनाइए। गोल्ड जिस तरह से हम लोग कह रहे हैं कि हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं उसी तरह से क्लियर कट फॉर्मेशन होते दिख रहा है हमें गोल्ड में। और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब आपके हिसाब से फॉर्मेशन होते हैं तो आपको मज़ा आता है। जो लोग हमारे वीडियोस कंटिन्यूसली देख रहे हैं, आप ये बार बार देख रहे होंगे कि हम ये चार्ट बना रहे हैं, हम ये ट्रेंड लाइंस बना रहे हैं और हम इस तरह का पैटर्न बना रहे हैं कि ये इस पैटर्न में नीचे आ सकता है। और देखिए एग्जैक्टली जब ये यहाँ से रिवर्स कर रहा था तब हम कह रहे थे कि ये आने वाला है और ये उस तरह से आया है। अभी ये लेवल्स पे मेरी नज़र है, इसके नीचे मैं सेल करने वाला हूँ, तो मेरे लिए वेट मत कीजिए। अगर ये लेवल्स के नीचे आता है तो यहाँ पर आप सेल कर सकते हैं, स्टॉप लॉस लगा लीजिए अपने, जो मैं बताता रहता हूँ अपने हर वीडियोज़ में।
जो नेक्स्ट स्टॉक, जो नेक्स्ट कमोडिटी है जो हम लोग ट्रैक करते हैं ये है क्रूड ऑयल। तो क्रूड ऑयल में अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है। मैं वापस कहता हूँ, जो रेगुलर फॉलोअर्स हैं, जो रेगुलर फॉलोअर्स हैं उन लोगों को अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है। हमने कहा था 5400 के ऊपर बाय कीजिए, वहाँ पर भी मैंने यही कहा था मेरा वेट मत कीजिए, जैसे ही 5400 क्रॉस होगा आप बाय कर सकते हो। ट्वेंटी थर्ड को रात को 9 बजे क्रॉस हुआ है, मैंने खुद ट्रेड एंटर किया है इसमें और अच्छा खासा प्रॉफिट इसमें हुआ है। इसमें भी बहुत क्लियर कट पैटर्न था, ऊपर गया, नीचे रेजिस्टेंस लिया यहीं से और यहाँ से ऊपर निकल गया। मुझे एक्सपेक्टेड है ये 5500 क्रॉस करने के बाद इसमें एक बहुत शार्प रन आएगा, तो नज़र बना के चलिए। जिन लोगों ने भी 5400 के आसपास एंट्री ली है, स्टॉप लॉस थोड़ा ट्रेल कर लीजिए, एंट्री के ऊपर ले लीजिए और 5500 क्रॉस होने के बाद आपको एक बड़ा तगड़ा प्रॉफिट होगा। तो इसमें पोजीशंस अगर आपकी हैं तो अच्छी बात है, वरना आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, पार्शियल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं। अब कुछ स्टॉक्स जो हमने लास्ट वीक डिस्कस किए थे, टाटा स्टील, अ, हमने कहा था बाउंस बैक के लिए प्ले करेंगे, बहुत बढ़िया तरीके से बाउंस बैक के लिए प्ले किया। इस कैंडल पर जिस दिन क्लोज हुआ था उस दिन रात को मैंने वीडियो डाला था कि ये हम लोग बाउंस बैक के लिए करेंगे। देखिए यहाँ पर बाउंस बैक भी कितना आया है, 1240 से लेके 1330, 1335 तक। क्या कम होता है क्या ये? 100 पॉइंट का बाउंस बैक मिला है। बहुत लोग बोलते हैं कि मज़ा नहीं आया, क्या मज़ा नहीं आया? 100 पॉइंट का बाउंस बैक मिल रहा है आपको, रफली 8% है ये। मैं वही कहता हूँ, लोग एफडी में, फिक्स्ड डिपॉजिट में, बैंक में पैसा डाल देंगे साढ़े पाँच टका इंटरेस्ट पर, जिसके ऊपर टीडीएस भरेंगे अलग से डेढ़ टका, और तीन साढ़े तीन चार टक्के में खुश रहेंगे। यहाँ पर आपको तीन चार दिन में अगर आठ टका मिल रहा है तो आपके पेट में दर्द हो रहा है। क्यों? समझने की कोशिश कीजिए। ये मेंटालिटी है, ये सोच की वजह से ही रिटेलर्स पैसा नहीं कमा पाते हैं। उन्हें एकदम से झुंझुनवाला बनना है, एकदम से उन्हें बड़ा ट्रेडर बनना है, लाखों रुपए कमाने। अरे आप लगा नहीं रहे लाखों रुपए, कैसे कमाओगे लाखों रुपए? तो अपने कैपिटल के हिसाब से देखिए, आपको 8-10% मिला है, अच्छा खासा ट्रेड है वो, उतना ले लीजिए और निकल जाइए। अब इंपॉर्टेंट क्या है, अब हमें इसको ट्रेड किस तरह से करना है? तो सबसे बढ़िया ट्रेड करने के लिए इसमें तरीका ये है कि अब जैसे ही ये बारह सौ चौबीस, सॉरी बारह सौ चालीस, जैसे ही ये 1240 के नीचे निकलता है, एक बार देखिए अटेम्प्ट किया, अगर ये ब्रेक करता है नीचे की तरफ तो फिर आप इसमें सेल करके चलिए। कॉशियसली सेल कीजिए, क्योंकि यहाँ पर स्टॉप लॉस आपको थोड़ा ही रखना है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप आरएसआई देखोगे तो आरएसआई भी नीचे की तरफ जा रहा है। ये ना हो कि आप थोड़ा लेट सेल करें और फिर ओवर ओवरसोल्ड टेरिटरी में चला जाए और उसके बाद वहाँ से बाउंस बैक मार के आपको स्टॉप लॉस मार दे। तो 1240 के नीचे जाए, 7-8 पॉइंट के ऊपर स्टॉप लॉस मत रखिए और उसके बाद ट्रेड कीजिए। अगर कैंडल क्लोज होने पर दिन के दो बज के तीस, बीस मिनट, दो बज के तीस मिनट, तीन बजे के आसपास अगर ट्रेड लेते हो इसके नीचे तो फिर ज़्यादा बेटर रहेगा। तो उस तरह से ट्रेड करना है, लेकिन रिस्क रिवॉर्ड अपना मेंटेन करके रखिए, स्टॉप लॉसेस अपने टाइट रखिए एकदम। ये नहीं है कि मैंने कहा है और आपने ट्रेड ले लिया है, खुद भी एनालिसिस करना, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको सिखाने आ रहा हूँ, समझाने आ रहा हूँ, रेडीमेड टिप्स प्रोवाइड करने नहीं आ रहा हूँ।
देखते हैं आगे स्टॉक्स कुछ और जो हमने डिस्कस किए थे, तो मुझे लगता है ये एक स्टॉक है एच डी एफ सी बैंक जो कल के ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छा खासा धमाल कर सकता है। इसमें सिर्फ एक दिक्कत ये है कि ये अपने रेजिस्टेंस के पास आ रहा है। 1600 एक राउंड लेवल है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बनता है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर एक लंबा head and shoulder, inverted head and shoulder pattern बन रहा है और यहाँ पर अगर ब्रेकआउट आता है तो मुझे लगता है 25 से 30 रुपए का यहाँ एक मूवमेंट आ सकता है। एच डी एफ सी बैंक अगर यहाँ पर अच्छा खासा ब्रेकआउट आता है तो BANKNIFTY को आपको नज़र बना के चलना पड़ेगा। वो आपके लिए सबसे ईजी तरीका होता है किस तरह से आप BANKNIFTY को ट्रेड करते हैं। हमने फ्राइडे के दिन कुछ ट्रेड्स दिए थे, तगड़ा प्रॉफिट हुआ है ऑप्शंस में, और IT में भी हमने ट्रेड दिए थे। IT की एक बात मैं कहूँगा आगे last end of the video में, लास्ट में, तो बने रहना। uh, कुछ बहुत इंटरेस्टिंग फाइंडिंग्स मिली हैं IT में। लेकिन BANKNIFTY अगर आप ट्रेड करना है तो एच डी एफ सी बैंक में नज़र बना के चलिए, यहाँ पर आपको एक अच्छा खासा ट्रेड मिल सकता है। मैं कहूँगा पर्सनली 1610 के ऊपर अगर निकल के 15 मिनट की कैंडल क्लोज करती है तो ही ट्रेड करना है, वरना स्पाइक आके निकल जाएगा, जैसे टाटा पावर में आया था फ्राइडे के दिन। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से हमें ट्रेड करना है एच डी एफ सी बैंक। जो दूसरा स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये है एच डी एफ सी लाइफ। इसको भी हमने थर्सडे को, फ्राइडे को दिया था। हमारा इस सेल इनिशिएट नहीं हुआ है, इसमें 720 के नीचे सेल कहा था हमने, 720.75 आके गया है, तो अभी भी मुझे लगता है ये वीक है। इसमें सेम लेवल्स पे करके चलेंगे हम लोग, 720 के नीचे आएगा तो सेल करके चलेंगे। कुछ स्टॉक्स जो रडार पे रखना है, तो कल के लिए सिर्फ दो ही स्टॉक है, H D F C life, H D F C bank. ये दो ही स्टॉक मेरे रडार पर अभी आ रहे हैं फिलहाल, मुझे लग रहे हैं अच्छे स्टॉक हैं। आ, कुछ रडार पे जो रखना है वो है M N M. M N M में एक बहुत बढ़िया पैटर्न बन रहा है। आप देखिए एक स्लोपिंग ट्रेंड लाइन है, यहाँ पर असेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है और यहाँ पर मुझे लगता है कि एक अच्छा खासा ब्रेकआउट आ सकता है। मल्टीपल टाइम्स इसको टेस्ट करते हुए देखा गया है। यहाँ पे ट्रेंड लाइन से निकला है एक बार, दो बार, तीन बार और चौथी बार अटेम्प्ट कर रहा है। वॉल्यूम भी थोड़ा ठीक ठाक है इस बार अटेम्प्ट के टाइम पर। और जो ये रन अवे है ना, ये थोड़ा सा कम है। जैसे यहाँ से बहुत ज़्यादा भागना पड़ा है, फिर भागना पड़ा है बहुत ज़्यादा, ये थोड़ा डिस्टेंस कम है। हो सकता है एक बार नीचे आके फिर करे तो ज़्यादा बेटर रहेगा मैं कहूँगा आपसे, क्योंकि ये वाला रन अवे बहुत थोड़ा रहेगा और उसमें स्ट्रेंथ ज़्यादा रहेगी। तो इसके ऊपर नज़र बना के चलना है। एम एन एम में एंट्री कब करनी है? 785, 785 के ऊपर अगर निकलता है तो एम एन एम में आप एंट्री कीजिए। अगर क्लोजिंग बेसिस पे करते हो, डेली कैंडल के बेसिस पे करते हो तो और भी अच्छी बात है, कॉन्फिडेंट लेवल आपका थोड़ा ज़्यादा बेटर रहेगा। स्टॉप लॉस क्या करना है, 785 अगर क्रॉस करके निकल नीचे आता है तो आपको छोटा स्टॉप लॉस लगाना है 779 का। 779 का आपको एसएल लगाना है, यहाँ पर आपको बाय करना है। टारगेट्स ऊपर की तरफ ओपन रहेंगे, लेकिन पहला टारगेट मैं 800 के आसपास रखूंगा जो मेरे लिए राउंड फिगर है, और उसके बाद फिर हम लोग उसको ट्रेल करेंगे। ये पोजिशनल स्टॉक भी हो सकता है। ओके, तो ये रहेगा एम एन एम।
थोड़ा सा स्क्रीन पर अगर गिचमिड हो रही है, थोड़ा खिचड़ी बन रही है तो कोई दिक्कत नहीं। इंपॉर्टेंस ये है कि समझना है आपको, लॉजिक समझना है, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ये समझना है। टाटा कंज्यूमर ये मेरा एक स्टॉक रडार पर है और 833 के नीचे अगर ये आता है तो इसको हम लोग पोजिशनली सेल करके जाएंगे। हो सकता है अक्टूबर का फ्यूचर सेल करें यहाँ पर हम लोग, और छोटा सा स्टॉप लॉस रखेंगे सात आठ पॉइंट के आसपास का। मुझे लगता है ये स्टॉक एक बार आपको 780 के लेवल तक आते हुए दिख सकता है, तो ये, ये भी रडार पे रहेगा और इसको मैं बहुत क्लोजली ट्रैक करने वाला हूँ। तो ब्रेकडाउन देने के ऑलमोस्ट कगार पर आया हुआ है ये, यहाँ पर आप देख रहे हो एक जोन बनाया हुआ है, यहाँ पर ब्रेकडाउन आ सकता है। अल्ट्राटेक सीमेंट यहाँ पर भी आपको थोड़ा रडार पर रखना है। एक ट्रेंड लाइन बनाई है, इस ट्रेंड लाइन के पास मल्टीपल टाइम्स इसने support या रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है। जैसे ही ब्रेकआउट दिया फिर ऊपर गया फिर नीचे आया, अब वापस यहाँ आ रहा है। अगर ये ब्रेकडाउन देता है तो फिर यहाँ पर आप अच्छी खासी गिरावट देख सकते हो, करीबन 200 से 300 पॉइंट की गिरावट आ सकती है। तो इसको भी रडार पे रखना है। इंपॉर्टेंस ये है कि ये ब्रेकडाउन देता है ट्रेंड लाइन के बाद तो एंट्री करना है, पहले ही आपको बहुत तीस मार खान नहीं बनना है और पहले ही एंट्री नहीं लेना है। मेहनत का पैसा है, संभाल के यूज़ करना है, लॉजिकली यूज़ करना है और तुक्का ट्रेडिंग नहीं करना है, गैम्बलिंग नहीं करना है। तो ये थे कुछ स्टॉक्स NIFTY और BANK NIFTY का एनालिसिस। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली लाइक कीजिए, अपने वैल्यूएबल कमेंट्स देना या जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे, क्वेरीज होंगे, उसको भी आप डाल सकते हो। डेफिनेटली हम लोग उसको आंसर आंसर बैक करेंगे। Thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning. जय हिंद।